स्वागते फिर से आपको मेरे एक और नई वीडियो में तो आज मैं वापस जा रहा हूं हमाचल तो मेरे प्यारे बाई हो जितने भी मेरे प्यारे बाई मुझे यहां बनिहाल में जिन से मैंने बहुत ज्यादा प्यार पाया है उनको मैं बहुत मिस करूँगा काफी दिनों के की लिए मैं आप जा रहा हूं फिर से बाहर अपने स्केट से बहर तो यह मेरा पिछे गाउँ है यह गाउँ है पूरा पिछे मेरा व्यू देशे गाउँ का तो दोस्तों आप मुझे अपने दुवाओं में याद रखना और यो प्यार है वो बनाए रखना तो यही है आज आज का ब्लोग आज का जो वीडियो से क्योंकि जाते जाते मैं अपने प्यारे भाईयों को सलाम कह के जा रहा हूं कि अब हम बहुत दिनों के बाद मिलेंगे काफी महिनों के बाद मिल सकते हैं कि एंट्रेंट में और उसके साथ साथ कुछ और भी प्रस्नल काम होते हैं इंसान को भी करने पड़ते हैं और वह भी देखने पड़ते हैं तो वही काम करने के लिए जा रहा हूं काफी ताइम के बाधा कम से कम पता नहीं, अल्ला ने जिंदा रखे तो आप भी हम भी सब सलामत रखे तो हम फिर से मिलेंगे, और फिर से हम वही यहां पर आपको बनी हाल में रूब-रू हो गा। और अभी खिलाल में जहां जा रहा हूं वहीं से आपके साथ हम कनेक्ट देहेंगे और आप मेरे यूटूब चनल को सब्सक्राइब जरूर करना है और फेस्बुक पेज को बूम बूम आशिक को भी आपने फॉलो करना है बूम बूम आशिक के नाम से ही मेरा यूटूब चनल है और दोस्तों आप हमेशा मुझे जैसे प्यार देते ऐसे प्यार देते रहना है और मैं आपको इधर के नजारा दिखाता हूं सामने का देखिए तो सबसे बड़ी बात गाउं में क्या होता है कि पेड़ पोदे लगे होते हैं और पेड़ पोदू में अकसर जो प्यार पाये जाता है और इसी को ही सबसे जादा एहमेद दी जाती है तो आप मेरे साथ बने रही है मैं आगे थोड़ा सा आगे और आपको भी दिखांगा चलिए बने रही है लगता है कि काई नाथ भी मुझे जाने की इजाज़त नहीं दे रहा है लेकिन जाना है तो जब हम आये थे उदर से दूब बहुत तेज थी अब हम जा रहे हैं तो हलके हलकी बारश हो रही है और चलिए मुझे बहुत खुशी है कि बारश हो रही है उससे कहो कि घास हो गयरा और अच्छी ग्रोथ मिलेगी खेतिवारी में चले जुड़े रहे हमारे साथ चले कर दो कर सकत fautले है क्ईषियत का या अच्छी शतरुब थeluसे तेटाय है उससे है कि झाच्छी तो हुग है तो ही या रही है ल ठाद़ खानानी के भी कि अब हो डिदयर 20 तो उलीज से रहे है यो रहे दो उखलम